नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities. यदि आप Live Cities के लगातार व्यूअर्स हैं तो आपको पता है कि आज पटना में एक बैंक डकैती हुई है और सालों साल बाद या कहें एक दशक बाद किसी भीड़ भाड़ वाले इलाके में, और वह भी इलाका ऐसा जो पटना जंक्शन के करीब है, बीना सिनेमा के पास है, वहाँ बैंक डकैती हुई है दिन में और अपराधी 9 लाख से अधिक रुपए लूट ले गए हैं। तो खैर, ये खबर आपने Live Cities पर पहले देखी होगी। अभी जो खबर आपको हम बताने जा रहे हैं, दो खबरें एक साथ हैं कि बिहार में कहाँ और कैसे BDO साहब के घूस का रेट दो लाख रुपए तक पहुंच गया है। मतलब BDO साहब घूस में दो लाख रुपए मांगते हैं। और दूसरी खबर कि पटना में कहाँ बयालीस लाख रुपए की जब्ती हुई है। तो पहली खबर आपको हम घूसखोर BDO साहब के बारे में बता दें तो निगरानी अन्वेषण ब्यूरो ने वैशाली जिले के राजापाकर के प्रखंड विकास पदाधिकारी मतलब ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर राजीव रंजन को एक लाख रुपए लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। ये राजीव रंजन जो हैं, पुरुषोत्तम कुमार जो महुआ के दिलनाखन लेन के रहने वाले हैं, उनसे दो लाख रुपए की मांग कर रहे थे। और मांग इसलिए कर रहे थे क्योंकि पुरुषोत्तम कुमार का नाता हाल में ही संपन्न पैक्स चुनाव से था और BDO साहब कह रहे थे कि जब तक आप रुपए नहीं देंगे, दो लाख रुपए नहीं देंगे, तब तक आपको चुनाव से संबंधित सारे दस्तावेज नहीं दिए जाएंगे। तो फिर इसके बाद पुरुषोत्तम कुमार ने शिकायत करी निगरानी अन्वेषण ब्यूरो से और इसके बाद जाल बिछा और प्रथम किस्त में पहले इंस्टॉलमेंट में एक लाख रुपए देने की बात तय हुई। इसके बाद पुरुषोत्तम कुमार राजीव रंजन को एक लाख रुपए देने गए। साथ में निगरानी अन्वेषण ब्यूरो का दस्ता था जिसे लीड कर रहे थे सर्वेश कुमार सिंह डीएसपी और राजीव रंजन को BDO को एक लाख रुपए रंगे हाथ लेते हुए गिरफ्तार कर लिया गया। तो आप बिहार में घुसखोरी की सीमा और घुसखोरी की मांग किस कदर बढ़ी है, इसे आप समझ सकते हैं। अब दूसरी खबर, बयालीस लाख रुपए की जब्ती पटना में कहाँ हुई? तो Ranchi में, झारखंड की राजधानी Ranchi में पिछले दिनों एसआईएस, आप जानते हैं एक सिक्योरिटी एजेंसी है और इसके जिम्मे बैंकों के एटीएम में रुपयों को जमा करने का काम भी होता है, रिफिल करने का काम होता है। तो इस कंपनी के दो कस्टोडियन Ranchi से चार करोड़ सात लाख तिरपन हजार रुपये लेकर भाग गए थे और इनकी पहचान हुई थी गणेश कुमार ठाकुर, जो सुपौल जिले के ठरबिटिया के चमिलवा गांव के रहने वाले हैं, और दूसरे शिवम कुमार जो समस्तीपुर के मुसरी घरारी के रहने वाले हैं। इनके मोबाइल फ़ोन भी बंद मिलने लगे थे। इसके बाद 18 दिसंबर को प्राथमिकी दर्ज हुई थी और फिर ये खबर मिल रही थी कि ये दोनों पटना में हैं और पटना में ही कहीं छुपे हैं।
इस जानकारी के आधार पर Ranchi पुलिस पटना आई। गणेश कुमार ठाकुर और शिवम कुमार तो नहीं मिले, लेकिन जो निशानदेही हुई उस निशानदेही पर पटना में राजेश कुमार महतो और सुरेश कुमार महतो को पाटलिपुत्रा थाना की पुलिस ने पकड़ा। पाटलिपुत्रा थाना की पुलिस ने जब इन दोनों पर दबिश बनाई तो उन्होंने कहा कि देखिए, जो रुपए हमारे हिस्से में आए हैं वे रुपए गर्दनी बाग में छुपा कर रखे गए हैं। फिर उस ठिकाने पर छापेमारी हुई जहां से बयालीस लाख पचास हजार रुपये की जब्ती हुई है। एसआईएस जो कंपनी है उसके पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम में रुपया भरने का दायित्व था और जब रुपयों का नुकसान होता है, यदि रुपये गायब हो जाते हैं तो जिम्मेवारी संबंधित एजेंसी पर होती है। तो चार करोड़ सात लाख तिरपन हजार रुपया झारखंड से लेकर ये गणेश कुमार ठाकुर और शिवम कुमार अपने अन्य सहयोगियों के साथ फरार हो गए थे, जिनमें से इनके दो अज्ञात जो बाद में अब पहचाने गए हैं, राजेश कुमार महतो और सुरेश कुमार महतो को पटना से गिरफ्तार किया गया है। बयालीस लाख पचास हजार रुपये की जब्ती हुई है। आगे की छापेमारी चल रही है। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद। यदि आप इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो Facebook पेज को भी लाइक कर दीजिएगा।